तो आज है डे सेवन और कल हमने किया था डे सिक्स में उत्तराखंड में गोरखा शासन के एमसीक्यूज़ हमने क्लियर किए थे। आज है इसी लेसन का डे टू। तो चलिए बिना देरी के आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो hello everyone, welcome back to channel. तो कैसे हैं आप लोग? आशा है बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज की नई क्लास की शुरुआत करते हैं और आज हम कवर करने वाले हैं उत्तराखंड में गोरखा शासन, यानी इस उत्तराखंड में गोरखा शासन से रिलेटेड आज हम एमसीक्यूज़ क्लियर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और ukpsc के जो कंप्लीट नोट्स हैं उन सभी को मैं आपको इस सीरीज़ में पढ़ाऊँगा। और ये जो एमसीक्यूज़ हैं वो हैं आपके उत्तराखंड के जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं UKSSSC से रिलेटेड या ukpsc से रिलेटेड, तो आप उनको यूज़ कर सकते हैं। और यदि आप इस पीडीएफ को लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में WhatsApp group लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। पहला एमसीक्यू है आप लोगों के लिए, गोरखाकालीन नैथड़ा किला कहाँ है? ऑप्शन ए है देहरादून, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ और नैनीताल। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, अल्मोड़ा में गोरखाकालीन नैथड़ा का किला, यानी गोरखा जो गोरखा लोग आए थे उनके समय का जो किला है नैथड़ा किला, वो कहाँ है? तो वो है आपका अल्मोड़ा ज़िले में। नैथड़ा किला यह अल्मोड़ा जनपद में स्थित है, रामनगर गनाई के पास, और इसके मार्ग मासी के समीप स्थित है। इसे गोरखाकालीन माना जाता है, यानी गोरखाकालीन नैथड़ा का किला। अगला एमसीक्यू है, कुमाऊं का चाणक्य किसे कहा जाता है? ऑप्शन है बद्रीदत्त पांडे, हर्ष गोपाल, कालू मेहरा, हर्षदेव जोशी। तो आपके इसमें जो सही आंसर है वो है आपका option number D, Harshdev Joshi. Kumaon का चाणक्य कहा जाता है हर्षदेव जोशी को। और इन्हें ना कुमाऊं के इतिहास में आप कह सकते हैं कि कूट राजनीतिज्ञ, कुमाऊं का चाणक्य आदि कई नामों से इन्हें जानते हैं। और इनके जो अन्य नाम हैं वो हैं कुमाऊं का शिवाजी, आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, कुमाऊं का शिवाजी और कुमाऊं का चाणक्य, तथा इन्हें किंग मेकर भी कहते हैं। कुमाऊं का चाणक्य, कुमाऊं का शिवाजी और किंग मेकर। बाकी एटकिंसन जो थे इतिहासकार, उन्होंने इनका इन्हें कहा था कि स्वार्थपूर्ण देशद्रोही कहा था इनको। किसको? हर्षदेव जोशी को। ये अगला एमसीक्यू है, एटकिंसन ने हर्षदेव जोशी को कौन सी उपाधि दी थी? चाणक्य, शिवाजी, देशद्रोही और इनमें से कोई नहीं। तो मैंने आपको ऊपर बता दिया था सेकंड क्वेश्चन में। तो आपका जो सही आंसर है इसमें वो है देशद्रोही। Option number C is right answer. Atkinson ने हर्षदेव जोशी को कौन सी उपाधि दी थी? तो देशद्रोही उपाधि उन्होंने दी थी, या हम कह सकते हैं कि स्वार्थपूर्ण देशद्रोही उन्होंने कहा था।
अगला एमसीक्यू है, गोरखाओं की आय का प्रमुख स्रोत क्या था? मांग कर, भू राजस्व कर, कुशही कर और तिमारी कर। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है भूकर। Option number B is your right answer. गोरखाओं की आय का प्रमुख स्रोत था भू राजस्व कर। तो अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए। बाकी सब्सक्राइब तो बिल्कुल भी ना भूलें सब्सक्राइब करना। और आपका अगला एमसीक्यू है इसमें, कुमाऊं का प्रथम गोरखा सूबेदार कौन था? काजी नरसिंह, अमर सिंह थापा, bhamashah और जोगामल शाह। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है आपका option number D, Jogamal Shah. Kumaon का प्रथम गोरखा सूबेदार था जोगामल शाह। कुमाऊं पर गोरखाओं के अधिकार के बाद प्रथम गोरखा सूबेदार या आप कह सकते हैं कि सूबा जोगामल शाह को नियुक्त किया गया था। अगला एमसीक्यू है, गंगोत्री स्थित गंगा माता मंदिर की स्थापना किसने की थी? अमर सिंह थापा, रणबहादुर शाह, जगजीत पांडे, गीवर्ण युद्ध विक्रम शाह। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है आपका option number A, Amar Singh Thapa. Gangotri में स्थित जो गंगा माता मंदिर है उसकी स्थापना अमर सिंह थापा जी ने की थी। अगला एमसीक्यू है, पुंगड़ी कर था एक प्रकार का, भूमि कर, संपत्ति कर, उत्सव कर, इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, भूमि कर। पुंगड़ी कर था एक प्रकार का भूमि कर। आप लोगों ने वैसे पुंगड़ा या पुंगड़ी सुना होगा, आप यदि उत्तराखंड से हैं या आउट ऑफ उत्तराखंड से हैं तो आपने नहीं सुना होगा यदि आप आउट ऑफ उत्तराखंड से हैं। वैसे ज़्यादातर लोग उत्तराखंड से होंगे या गढ़वाल क्षेत्र से होंगे। पुंगड़ी, पुंगड़ी हम कहते थे खेतों को, पुंगड़ी या पुंगड़ा, ये एक गढ़वाली शब्द है और गढ़वाली के साथ साथ उत्तराखंड का शब्द है। खेतों को कहा जाता था पुंगड़ी। अगला एमसीक्यू है, मंगल की रात घटनाक्रम किस गोरखा सूबेदार के समय हुए? मंगल की रात घटनाक्रम तो काजी नरसिंह, अमर सिंह थापा, bhamashah और जोगामल शाह। आपका जो सही आंसर है वो है काजी नरसिंह। मंगल की रात घटनाक्रम, इसके बारे में ज़्यादा लेख और टिप्पणी तो अपने पास है नहीं, मैं ज़रूर इसके बारे में एक वीडियो बनाऊंगा। अगला एमसीक्यू है, नेपाल सरकार ने काजी की उपाधि किसे प्रदान की? आपका ऑप्शन ए है काजी नरसिंह, अमर सिंह थापा, bhamashah और जोगामल शाह। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है आपका option number B, Amar Singh Thapa. Nepal सरकार ने काजी की उपाधि अमर सिंह थापा को प्रदान की थी। और हम चलते हैं अगले एमसीक्यू।
अगला एमसीक्यू है, किसानों को तकावी ऋण किस गोरखा सूबेदार ने दिया था? ऑप्शन दिए हैं अमर सिंह थापा, हस्तीदल चतुरिया, जगजीत पांडे और रणजोर थापा। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, हस्तीदल चतुरिया। ये चतुरिया है या चौतरिया आप कह सकते हैं। किसानों को तकावी ऋण हस्तीदल चौतरिया ने दिया था। और इसके बारे में जो थोड़ी सी एक छोटी सी डेफिनेशन है तकावी ऋण से, तो इसका अर्थ है कि वह धन जो ज़मींदार या राजा या आप कह सकते हैं कि सरकार की ओर से गरीब खेतिहारों को खेती के औजार बनवाने या बीज खरीदने या हम कह सकते हैं कि कुएँ आदि बनवाने के लिए अथवा किसी विशेष संकट से पार करने के लिए ऋण के रूप में दिया जाता है और उसे क्या कहते हैं आपका तकावी ऋण। अगला एमसीक्यू है, कुमाऊं व गढ़वाल का अंतिम सूबेदार कौन था? अजब सिंह थापा, अमर सिंह थापा, bhamashah और जोगामल शाह। आपका जो सही आंसर है वो है आपका option number C, bhamashah. Kumaon और गढ़वाल का जो अंतिम सूबेदार था वो था bhamashah. अगला एमसीक्यू है, गढ़वाल का वह कौन सा शासक था जिसने गोरखाओं से युद्ध लड़ने के लिए अपना राज सिंहासन बेच डाला? तो आपका जो सही आंसर है वो है Pradyumna Shah. Option number B आपका इसमें सही आंसर है। प्रद्युम्न शाह गढ़वाल का एक शासक था और इसी ने गोरखाओं से जब युद्ध किया था तो उसने युद्ध के लिए अपना राज सिंहासन भी बेच दिया था। अगला एमसीक्यू है, कपड़ों पर लगने वाला कर था। तो कपड़ों पे जो कर लगता था या मोह कर, अधनी, दफ्ती कर, तान कर और सायर कर, तो आपका जो इसमें सही आंसर है वो है तान कर। कपड़ों पर लगने वाला कर था तान कर। अगला एमसीक्यू है, स्वामी निर्गुणानंद किस नेपाली राजा का नाम था? तो वो था Ran Bahadur Shah. Option number B आपका सही आंसर है। स्वामी निर-, निर्गुणानंद और स्वा-, रण बहादुर शाह एक ही व्यक्ति थे, ये इनका ये दूसरा नाम है। अगला एमसीक्यू है, मौलाराम ने दानवीर कर्ण की उपाधि किस नेपाली सूबेदार को दी थी? आपका इसमें जो सही आंसर है वो है Ranjor Thapa. Option number D आपका इसमें सही आंसर है, रणजोर थापा। अगला एमसीक्यू है, विचारी व अविचारी पदों का सृजन किस गोरखा सूबेदार ने किया था? तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है रणजोर थापा।
अगला एमसीक्यू है, प्रति परिवार से लिया जाने वाला कर था, तो वो था मोह कर। प्रति परिवार से एक कर लिया जाता था, वो था मोह कर, आप कह सकते हैं इसको टैक्स। अगला एमसीक्यू है, गढ़वाल पर गोरखा सेना का अंतिम युद्ध किस नाम से जाना जाता है? आपका है चमुआ युद्ध, बाड़ाहाट युद्ध, खुड़बुड़ा युद्ध, लंगूरगढ़ युद्ध। तो आपका जो सही आंसर है वो है खुड़बुड़ा युद्ध। गढ़वाल पर गोरखा सेना का अंतिम युद्ध हुआ था आपका खुड़बुड़ा युद्ध। अगला एमसीक्यू है, मरु कर किससे लिया जाता था? संपत्ति छिपाने वाले से, पुत्रहीन व्यक्ति से, ब्राह्मणों से या पशुचारकों से। तो आपका जो इसमें सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, पुत्रहीन व्यक्ति से मरु कर लिया जाता था। अगला एमसीक्यू है, अंग्रेजों व गोरखाओं के मध्य संगोली की संधि कब हुई थी? तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, 1816। अंग्रेजों व गोरखाओं के मध्य संगोली की संधि हुई थी 1816 ईस्वी में। और ये था हमारा लास्ट एमसीक्यूज़। तो दोस्तों, यदि आप हमारा कार्य पसंद करते हैं, आप हमारे वीडियोस पसंद करते हैं, तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। You can support us and our work. तो दोस्तों, मुझे आशा है कि आपको Uttarakhand GK MCQs in Hindi के यह वीडियो पसंद आई है। यदि आपको बेस्ट नोट ट्यूटोरियल का कंटेंट पसंद आता है तो आप हमें, आप इसे सोशल मीडिया पर शेयर कर सकते हैं, यानी आपके फेसबुक, व्हाट्सअप और इंस्टाग्राम पे आप इन्हें शेयर कर सकते हैं। बाकी जितने भी आपके दोस्त हैं जो उत्तराखंड एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके साथ तो आप शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं हम कल इसी समय साढ़े सात या आठ बजे। Thank you for watching, stay connected, stay blessed.